हलो बच्चो वेलेकम टू ड्रीम क्लासेज आज से हम आपके लिए सलिवस लेकर आए हैं कि आपके बारहमे की बोर्ड परिक्षा में हमारे एक्जामनेशन में किस-किस टॉपिक से कितना नंबर का क्वेश्चन आता है और ये बच्चो लोग को जानने की जरूवत है कि हमको कौन सा टॉपिक्स पर ज़्यादा ध्यान देना है कि हमारे एक्जामनेशन में अच्छे नंबर आएं तो चलिए देखते हैं सलिवस आज का हम पहला जो है बच्चो ये हमें पढ़नी है मैट्रिक्स एंड इटरिमिनाउंट ठीक है इसको हम कहते है हिंदी में आब्यूह और शावनिक ये बच्चो एक्जामनेशन में इस से हमारा दस से बारा नंबर का कोश्चन आगता है ठीक है दूसरा हमें पढ़ना है कैलकुलस और इस कैलकुलस में दो पार्ट पढ़नी है पहला है डिफरेंशियल कैलकुलस और दूसरा है हमारा इंटीग्रल कैलकुलस ये हमारा अबकलन से सम्बंदिक टॉपिक्स होता है और ये हमारा शमाकलन से सम्बंदिक टॉपिक्स होता है और इस कैलकुलस है हमारे एक्जामिनेशन में पैतालिश ये पचास नंबर का कोश्चन आपता है खिक है तीसरा हमारा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है ये हमारा है 3D वेक्टर एंड 3D जियोमेट्री यह इसको बोलते हैं हम त्री बीमिये शदीश और त्री बीमिये जियामित्री इस टॉपिक्स हमारे एक्जामिनेशन में 20 से 25 नंबर का कोश्चन आता है ठेक है और चवथा हमारा जो टॉपिक्स है इसको हम बोलते हैं प्रोबे बाइबलीटी यानि इसको प्राइक्ता कहते हैं यह प्राइक्ता से हमारे एक्जामिनेशन में 10 से 12 नंबर का कोश्चन एक्जामिनेशन में बोलता है ठेक है यानि हमारा जो है पहला टॉपिक्स जो है मैटिस और डिटेर्मिनांट यह भी काफी इंपोर्टेंट टॉपिक्स है चुकि 10 से 12 नंबर का एक्जामिनेशन में आता है और दूसरा हमारा है कैलकुलेश इससे हमारा एक्जामिनेशन 45 से 50 नंबर का कोश्चन आता है और इससे रिलेटेड आपका जो भी कम्टरिटी एक्जाम होता है जैसे हमारा हो गया IAT बगर हो गया ठीक है या टीपली तो इंजनेरिंग का एक्जाम में भी से खुब कोश्चन पुछता है और इशे भी कोश्चन पुछता है तो 3D भेक्टर एंड 3D जोमेट्री इसको हम कहते हैं 3D मिय शदीश और 3D मिय जयमेटी और 4 जो है इसको प्राइबिलिटी यानि प्राइक्ता यह हमारा 10 से 12 नमर को कुश्चन आता है ठीक है एक छोटा सा टॉपिक्स और है चाहियत इसको कॉपी में नोट कर सकते हैं चुकि यह कॉपी में नोट होना जरूरी है चुकि यह सब बच्चों को पता होता है तो ज़्यादा फोकस कॉपिक्स में करना है यह दिमाग में बाते रखती है पांचमा जो है इसमें जो है आपका आता है LPP गराव इससे संबंदित एक्जामिनेशन में हमारा 6 नमर का कॉश्चन आता है ठीक है बच्चों तो यह पूरा शलेवस हमारे 12 क्लाश में पढ़नी है यानि कि पूरे यह हमारा 12 महिना का कॉर्ष है टोटल जो हमने 5 टोपिक्स के बारें बताया यह 5 टोपिक्स जो है टोटल 12th months ठीक है यह पूरे 12 महिना लग जाते है पढ़ने में ठीक है तो यह सब टोपिक्स में हम आपको सब्जेक्टिब कोश्चन, अब्जेक्टिब कोश्चन, सौर्ट कोश्चन, लॉंग कोश्चन का बित्रिक्स सथ सोलीशन पढ़ेंगे ठीक है तो यह हमारा आज का सेशन में सिर्फ हमने यह बताया कि हमारी बारे में की बोड परिक्षा में हमें क्या पढ़नी है ठीक है तो हम नेक्स्ट डे से आपका हम सलेबस यहने की NCRT बुक का पहला चेप्टर रिलेशन से शुरू करेंगे